22 जन्वरी को अयोध्या में भगवान राम की मूर्ती की प्रान प्रतिष्ठा होने वाली है। इस समारों के लिए देश भर में उत्सा देखने को मिल रहा है। कई राजों में राम मंदिर की प्रान प्रतिष्ठा को ध्यान में रखते हुए स्कूल कॉलेज की छुट्टी का भी ऐलान कर दिया गया है। इसके अलावा प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी ने देश की जनता को प्रान प्रतिष्ठा वाले दिन को दिवाली की तरह मनाने की अपील की है। अयोध्या में होने जा रहे है इस भव्य समारों में शिरकत करने के लिए देश और दुनिया की कई दिगच हस्तिया भी यहां पहुँच रही है। बड़े राजनितिक चहरों और बॉलिवुट सितारों के अलावा इस समारों में देश के दिगच कारोबारी भी शामिल होने वाले हैं। तो चलिए इस रिपोर्ट में जानते हैं कि 22 जनवरी को अयोध्या में हो रही प्रान प्रतिष्टा में किन कारोबारियों को आमंतरण मिला है। नमस्कार मैं हूँ ईशामालवी और आप देख रहे हैं बिस तक। 22 जनवरी को भगवान राम की मूर्ती की प्रान प्रतिष्टा समारों में टाटा ग्रूप के पूर्व चैर परसन रतन टाटा, एशिया के सबसिरही शक्स मुकेश अमबानी और उनका परिवार, अडानी ग्रूप के चैर परसन गौतम अडानी और आनन्द महिंद्रा को दिरमेता, जी एमार समू के जी एमार राओ और रियल एस्टेट कारोबारी निरंजन हीरा नंदानी को भी आमंतरन मिला है। समहारों के लिए अयोध्या में जमकर तैयारिया चल रही है। यहां 22 जन्वरी को वी आईपी लोगों के सुवागत के लिए सुरक्षा के भी कड़े बंदुबस्त किये गए हैं। सूतरों से मिली जानकारी के मताबिक अधिकारियों का अनुमान है कि 22 जन्वरी को कम से कम सो प्राइविट जेट अयोध्या एरपोर्ट पर उतरेंगे जिससे ये पूरी तरह से फुल हो जाएगा। इस समारों में कितनी भारी संक्या में लोग अयोध्या पहुंच रहे हैं इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि कार पार्किंग के लिए अयोध्या ही नहीं बलकि लगभग चार घंटे की दूरी परस्तित वारा नसी में भी स्लॉट फुल हो चुके हैं। वही गोरकपुर हवाई अड़े में जेट पार्किंग भी फुल बताई जा रही है। एंकर्स के साथ चैट और भी बहुत बुट इस प्रेमियम सब्सक्रिप्शन में तीन तरह के प्लान्स हैं सिल्वर गोल्ट और प्लाटिन जिनके शुरुवात मात्र एक सो उन्सट रुपे महिने से होती है। इससे जुड़ना भी बेहदासान है। बिस्तक के यूट्यूब चैनल पर जाए। जॉइन बटन पर क्लिक करें और अपना प्लान सिलेक्ट करें। बस बन गए आप हमारे प्रेमियम मेंबर। प्रेमियम मेंबर।